दोस्तु मैं हो इस्टेम आटो एक्सोर्ट वान्ती टवगे में बी वाइड उलेक्टरा के पविल्ययन पर बी वाइड उलेक्टरा के पाविलियन बनाती है एक joint venture है बी वाइड चाइनिस 보니까 है विल्जोर ड्रींग वहीं उलेक्टरा भारत की अपनी मिलकर दोनों यह electrical buses बनाते हैं और सबसे ज़्यादा जो supply system electrical buses की है Tata Motors और BYD के पास ही है सबी जो maximum state transports आएं municipal corporations आएं इनको electrical buses प्रवाइड कीगी यह bus जो आप सामने देख रहे हो इसका नाम है E-Buzz K90.2 long range है 250 km की range है इसके लावा total 500 PS की power maximum इसकी motor generate करती है 3000 Nm का टॉर्क भी मिलता है 43 सीटर यह bus रहेगी इसके लावा दो सीट्स यहाँ पर ड्राइवर और साथ में conductor के लिए अलक्सी है AC bus है काफी इसमें features रहते हैं CCTV बगरा safety wise काफी ज़्यादा इसमें ध्यान रखा गया है अब चलते हैं एक बार इस bus को अंदर से भी देखते हैं जैसे कि आप देख रहे हो इसका interior परकल काफी cool है काफी good looking है देखने में अच्छा लगता है और काफी spacious भी feel होता है वहीं अगर हम seats की बात करें काफी comfortable है और उनकी seats की जो leather है इसकी quality भी काफी अच्छी है total three cctv's यहां पर रहेंगे तीन camera's इस bus में लगे हैं cctv के इसके लावा अगर हम dashboard की बात करें instrument console की बात करें तो उस पर driver's related हर information मिलती है चाहिए बैटरी status हो range हो gps navigation और even एक जो सबसे बड़ा function यहां यह सबसे अच्छा लगा वो है कि इस system में driver fatigue system एक involved है इसमें driver किसी वज़ा से थकान की वज़े अगर आख न लग जाए इस तरह कोई chances होते हैं तो यह बस अपने आप बंद हो जाती है यह इसमें एक बड़ा अच्छा features दिया safety features मैं इसको सबी features सबसे जाए safety features मानता हूँ अगर in case driver को की दिक्कत आ जाती है तो बाकि सवारियों की जान भी खतर में आ सकती है तो ऐसे में यह system बहुत ही कारगार है एक और system जो मुझे सबसे अच्छा लगा है वो है कि इसमें जो भी bus का route होगा वो GPS navigation में fix होगा अगर कहीं भी लगे के यह bus अपने route से कुछ अलग जा रही है तो उसका notification सिधा जो भी इनका central system होगा जहाँ पर सबी bus's की routes देखे जा रहे होंगे वहाँ पर उसका alert जाएगा कोई भी reason हो सकता है कोई emergency हो सकती है किसी तरह की माली जी किसी तरह कोई hijack हो है बस में तो वो सब वहाँ पर उसका alert सिधा जो center system जाएगा वहाँ पर safety features यह भी बहुत बड़ा है जिसको मानता हूँ चलिए अब चलते हैं जो next bus आप यह देख रहे हैं इसका नाम है K6 एक premium segment में bus आ जाती है K6 Lux अगर में इसको देखें इसका interior काफी high level का है premium यह bus आ जाती है luxury segment में और corporate level के लिए इस bus का ज़्यादा इस्तमाल किया जाती है और भारत में अपने एक first of its kind पहली ऐसी bus है जिसमें इस तरह का electrical bus है जिसमें इस तरह का interior का इस्तमाल किया जी है एक थोड़ी small bus है 7 meter इसकी length है 200 km इसकी range है 3-4 गंटे में इसकी charging हो जाती है top speed को थोड़ा limit किया गया है 80 km पर आर means यह intercity के लिए ही ज़्यादा useful है खुकि range भी उसी साब से है तो यह था दोस्तों overall कोशिश की है कि maximum जितने points इस bus के cover हो जाएं तो फिलाल आज के लिए ही इतना ही वीडियो अच्छी लगिए तो share जूर कीजेगा धन्यवाद वीडियो कौन तक देखने के लिए जाए हिंद